Hello friends, welcome to Science Magnet. दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं Vitamin के बारे में सब कुछ जो आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाता है। लास्ट में हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे। देखिए इसकी जो पीडीएफ होगी आपको Telegram channel science by Neeraj sir से मिल जाएगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Vitamin, जो कि हमारे भोजन का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। हमारे भोजन से हमको कार्बोहाइड्रेट भी मिलता है, प्रोटीन भी मिलता है, फैट भी मिलते हैं। तो हमारे जो भोजन में Vitamin होता है उसकी हम लोग बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों ध्यान रखिए, जो Vitamin होते हैं वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं। एक होता है वाटर सॉल्युबल, कुछ Vitamin होते हैं जो जल में घुल जाते हैं, कुछ Vitamin होते हैं जो जल में नहीं घुल पाते लेकिन वो वसा में घुल जाते हैं। तो दो टाइप के आप लोगों के Vitamin हो गए। कौन कौन से Vitamin है जो कि जल में घुल जाते हैं? एक तो है Vitamin सी और एक है आप लोगों का Vitamin बी। इसको आप लोग ट्रिक से याद रख सकते हो, डब्ल्यूबीसी हमारे ब्लड में होती है ना व्हाइट ब्लड सेल, तो वाटर में सॉल्युबल Vitamin कौन कौन से? Vitamin सी और Vitamin बी। देखिए दोस्तों Vitamin बी टोटल आठ टाइप के होते हैं। तो ये सारे के सारे Vitamin जो है B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve, ये सारे आप लोगों के वाटर सॉल्युबल है। फैट सॉल्युबल कौन से है? एक तो है आप लोगों का Vitamin के, एक है Vitamin ई, एक है Vitamin डी, एक है Vitamin ए। इसको ट्रिक से याद रख सकते हो, कीड़ा। तो Vitamin के, ई, डी, ए, ये चारे आपके फैट सॉल्युबल होते हैं। देखिए दोस्तों अब आप लोगों को ध्यान रखने हैं इन सभी के साइंटिफिक नेम। जितने भी Vitamin होते हैं उनके अलग-अलग साइंटिफिक नेम होते हैं, अलग-अलग वैज्ञानिक नाम होता है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Vitamin ए की। इसका दोस्तों साइंटिफिक नेम होता है आप लोगों का रेटिनॉल। इसके बाद में बात करते हैं Vitamin सी, इसका होता है एस्कॉर्बिक एसिड। इसके बाद में बात करते हैं Vitamin डी, इसका होता है आप लोगों का कैल्सीफेरॉल। इसके बाद में Vitamin ई जिसका होता है टोकोफेरॉल, और फिर होता है Vitamin के जिसका होता है आप लोग का फाइटोमेनिडियोन या फाइलोक्विनोन भी आप लोग बोल सकते हो। आप लोग देखेंगे इसमें Vitamin बी कहां से कहां गया, तो Vitamin बी टोटल आठ टाइप के होते हैं, तो उनका हम लोग अलग से समझते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Vitamin बी वन जिसका होता है थायमिन, Vitamin बी टू जिसका होता है राइबोफ्लेविन, Vitamin बी थ्री जिसका होता है नियासिन, Vitamin बी फाइव जिसका होता है pantothenic acid, Vitamin B six जिसका होता है आप लोग का पायरिडॉक्सिन, Vitamin बी सेवन जिसका होता है बायोटिन, Vitamin बी नाइन जिसका होता है फॉलिक एसिड या इसको फॉलेट भी बोलते हैं, और Vitamin बी ट्वेल्व जिसका होता है कोबेलेमिन या साइनोकोबेलेमिन भी। दोस्तों आप लोग अब ट्रिक्स, इसके ट्रिक पे जाते हो कई बार कि थारी नी, मैं भी बताता हूं, थारी नी ने बारह नॉन फोल्डेबल कंबल खरीदे, नहीं, आपको सीधे याद रहना होना चाहिए। एग्जाम में पूछे बी सेवन का साइंटिफिक नेम क्या है, बायोटीन। आप उधर ट्रिक बनाने मत बैठना, रथ पर एक टॉफी या फिर आप लोगों का थारिनी ने पापी बाई से नॉन, नहीं, आप लोगों को सीधे ये याद होने चाहिए। चलिए अब एक एक Vitamin की बात करते हैं, किसका क्या सोर्स है, उसकी कमी से कौन सी डिजीज हो सकती है। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों Vitamin ए की, इसका सोर्स क्या है। देखिए आप लोगों को पता है पिगमेंट किसको बोलते हैं, वर्णक। दोस्तों पिगमेंट ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी वजह से रंग मिलता है, जैसे टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन नामक एक पिगमेंट की वजह से होता है, पौधों का हरा रंग क्लोरोफिल नाम के एक पिगमेंट की वजह से होता है, हमारे रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन नामक पिगमेंट की वजह से होता है। वैसे ही दोस्तों एक पिगमेंट है जिसका नाम है बीटा कैरोटीन, इसकी वजह से कौन सा रंग मिलता है, इसकी वजह से मिलता है दोस्तों आप लोगों का येलोइश ऑरेंज, है ना, येलोइश ऑरेंज, या थोड़ा सा आप लोग लाइट रेड भी इसको बोल सकते हो। तो हमारी बॉडी में अगर आप लोग कुछ ऐसे फल या सब्जियां खा रहे हो जिसमें ये वाला पिगमेंट पाया जाता है तो हमारी बॉडी में ये Vitamin ए में कन्वर्ट हो जाता है। यानी जिस फ्रूट में, जिस वेजिटेबल में बीटा कैरोटीन आपका पिगमेंट होता है वो Vitamin ए का अच्छा सोर्स है। तो देखिए दोस्तों आप लोगों का गाजर हो गया, पपीता हो गया, ये अच्छे सोर्स है। इसके अलावा मिल्क और बटर में आप लोगों का ये मिलता है। ये आप लोगों की आंखों के लिए बहुत जरूरी है। तो अगर आपकी बॉडी में Vitamin ए की कमी हो गई तो आप लोगों की आंखों से संबंधित रोग हो जाएंगे, जैसे आप लोगों का नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी, रात को अच्छे से नहीं देख पाना। एक होता है आप लोगों का जीरोथैल्मिया, जिसे अश्रु शुष्क रोग भी बोलते हैं, इसमें आप लोगों की आंखें काफी ड्राई हो जाती है। एक होता है आप लोगों का केरेटोमलेशिया। केरेटोमलेशिया क्या होती है, ये हमारी जो आंख होती है ना, इस आंख का ये जो आउटर पार्ट है इसको बोलते हैं कॉर्निया। तो इसका थोड़ा सा दोस्तों कर्वेचर खराब हो जाना, ये आप लोगों का केरेटोमलेशिया, ये भी Vitamin ए की कमी से होता है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin सी। देखिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, Vitamin सी घाव भरने में बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही में ये एक हीट सेंसिटिव Vitamin भी है। इसका मतलब अगर किसी भोजन में Vitamin सी है उसको आप लोग बहुत ज्यादा गर्म करो, बहुत ज्यादा पकाओगे तो Vitamin सी खराब हो जाएगा या आप लोगों का आ, मैं बोलूं उड़ जाएगा। बात करें इसके सोर्स की दोस्तों, खट्टे फलों में ये बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जैसे संतरा, नींबू, आंवला, अमरूद, टमाटर, हरी मिर्च इसके अच्छे सोर्स है। Vitamin सी आप लोगों की, Vitamin सी की कमी से क्या होता है, एक तो दोस्तों स्कर्वी। स्कर्वी में क्या होता है, जो आपके गम्स होते हैं, मसूड़े जो होते हैं, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, ब्लीडिंग आ जाती है, है ना, तो ये आपके Vitamin सी की कमी से होने वाला रोग है। नेक्स्ट बात करते हैं Vitamin डी। देखिए दोस्तों इस Vitamin डी को हम लोग सनशाइन Vitamin के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जब हम लोग धूप में बैठते हैं तो हमारी बॉडी में Vitamin डी का निर्माण होता है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके सोर्स की। एक तो मैंने आपको बता दिया नेचुरली आपका बन सकता है, और कौन से भोजन में आपको मिलेगा, दूध, अंडे, पनीर, मक्खन, दाल, कॉड लीवर ऑयल और सूरज की रोशनी इसके अच्छे सोर्स हो जाएंगे। दोस्तों ये आप लोगों की हड्डियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? देखिए, क्योंकि आपकी हड्डियों के लिए कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट है। Vitamin डी क्या करता है, आपके भोजन में जो कैल्शियम होता है ना उसको एब्जॉर्ब करता है, उसको अवशोषित करता है। तो आप लोगों की बॉडी में अगर Vitamin डी की कमी है तो आप लोग कितना भी कैल्शियम वाला फूड खा लीजिए, आपकी बॉडी में वो एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। तो अगर Vitamin डी की कमी है तो बॉडी में आपका कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं होगा, हड्डियों तक नहीं पहुंचेगा, आपकी हड्डियां वीक हो जाएगी। तो इसकी डेफिशिएंसी से जो डिजीज होती है, एक तो होता है रिकेट्स, सूखा रोग, एक होता है आप लोगों का ऑस्टियोमलेशिया और एक होता है आपका ऑस्टियोपोरोसिस। ये तीनों ही रोग आप लोगों के हड्डियों से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin ई। देखिए दोस्तों Vitamin ई को हम लोग एंटी स्टरिलिटी Vitamin भी बोलता है, यानी ये बांझपन को रोकता है। इसका मतलब ये हुआ अगर किसी की बॉडी में Vitamin ई की कमी है तो उनके स्टरिलिटी यानी बांझपन की समस्या आ सकती है, यानी संतान उत्पत्ति न कर पाना। देखिए दोस्तों ध्यान रखिए, ये एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट।
है। एंटीऑक्सीडेंट किसको बोलते हैं? जो कि फ्री ऑक्सीजन को खत्म करता है। ऐसे समझिए, आपको पता है दोस्तों जो फ्री ऑक्सीजन है वो स्टेबल नहीं होता, काफी अनस्टेबल होता है, पास वाले से जुड़ के O2 बना लेता है। तो अगर हमारी बॉडी में कभी कोई फ्री ऑक्सीजन आ गया तो हमारे अलग अलग ऑर्गन से क्या करेगा वो आ, उस पर अटैक करेगा, हमारी स्किन पे अटैक करेगा। तो जो एंटीऑक्सीडेंट ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि ये फ्री ऑक्सीजन को खत्म करते हैं। चलिए अब देखिए दोस्तों, आपका फ्री ऑक्सीजन अगर आपकी बॉडी में जाएगा तो आपके स्किन पे भी अटैक करेगा, आपके रिंकल्स पड़ जाएंगे, झुर्रियां पड़ जाएगी। लेकिन अगर आपकी बॉडी में Vitamin ई है तो वो उसको खत्म कर देगा, आपकी स्किन पे कोई भी प्रभाव नहीं आने देगा, आपकी स्किन काफी सुंदर रहेगी। इसीलिए हम लोग इसको ब्यूटी Vitamin के नाम से भी जानते हैं। अब इसके सोर्स क्या है? अंडा, सोयाबीन, हरी सब्जियां, बादाम, मूंगफली, ये इसके अच्छे सोर्स हैं। इसकी कमी से क्या हो जाएगा? सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया, स्किन के लिए बहुत अच्छा है। तो अगर इसकी कमी होगी तो प्री मैच्योर एजिंग है, समय से पहले आप लोग बूढ़े लगोगे, आपकी स्किन पे काफी रिंकल्स आप लोगों के पड़ने स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरा क्या है? स्टर्लिटी या इनफर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी में बोलूं बांझपन है ना, संतान उत्पत्ति ना कर पाना। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin के की। देखिए दोस्तों, Vitamin के जो होता है ना वो हमारी बॉडी में, जैसे ये स्टमक है, आपका पेट है, फिर ये आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत, और फिर ये आप लोगों की लार्ज इंटेस्टाइन यानी बड़ी आंत। तो हमारी बॉडी में भी बनता है आप लोगों का ये कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो हमारी बॉडी में लार्ज इंटेस्टाइन में रहकर Vitamin के का निर्माण कर देते हैं। चलिए इसके सोर्स क्या है? अगर आप लोगों को फूड के माध्यम से लेना है, हरी पत्तेदार सब्जियों में बहुत ज्यादा पाया जाता है, एग में, टोमेटो इसके अच्छे सोर्स है। चलिए इसकी डेफिशिएंसी से होने वाले डिजीज के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये आप लोगों का ब्लड की क्लॉटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपके कहीं पर चोट लग जाए तो वहां से ब्लड निकलता है ना, कुछ देर बाद देखोगे आप लोग ब्लड नहीं निकलता, वहां पर ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है, रक्त जम जाता है। तो उसके लिए Vitamin के बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर डेफिशिएंसी हुई तो रक्त का थक्का बनने में बहुत देरी होगी, जब तक आपका बहुत सारा ब्लड बाहर निकल जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, अब ये मैंने सारे Vitamin बता दिया, बात करते हैं vitamin B complex, vitamin B समूह की टोटल जो आठ Vitamin है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Vitamin बी वन की। देखिए इसके सोर्स जो है आप लोग यहां पर देख पा रहे हो, ये आप लोगों के वॉलनट हो जाएगा, अखरोट हो जाएगा, एग का यॉक हो जाएगा, डेट्स यानी खजूर हो जाएंगे, Vitamin बी वन के अच्छे सोर्स है। इसकी डेफिशिएंसी से दोस्तों जो डिजीज है वो है आप, और मैं यहाँ पर लिखता हूं मिल्क हो गया, मटर हो गया, अनाज हो गया, दूध हो गया, ये इसके अच्छे सोर्स है। Vitamin बी वन की डेफिशिएंसी से एक डिजीज होती है जिसका नाम है बेरी बेरी। दोस्तों कई बार एग्जाम में इसके सिम्टम्स भी पूछ लिए जाते हैं। तो इस डिजीज में जो मसल्स होती है काफी वीक हो जाती है, आप लोग की बॉडी में काफी लो एनर्जी रहती है, आप लोग काम भी नहीं कर पाओगे, हमेशा थकान सी आप लोगों को फील होगी। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin बी टू। देखिए दोस्तों Vitamin बी टू को हम लोग Vitamin जी के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसका अपीयरेंस ये गोल्ड की तरह होता है, सुनहरा होता है कलर इसका, तो इसलिए हम लोग इसको Vitamin जी के नाम से भी जानते हैं। बात करें इसके सोर्स की, जो यीस्ट, यीस्ट एक प्रकार का फंगस है, है ना, कुछ फंगस हम लोग खाते भी है, जैसे जो मशरूम हम लोग खाते हैं वो भी एक प्रकार का फंगस है। तो यीस्ट भी एक प्रकार का फंगस है जो इस्तेमाल होता है खाने में। तो इसमें आप लोगों का Vitamin बी टू प्रचुर मात्रा में होता है। मीट हो गया, एग हो गया, ये इसके अच्छे सोर्स है। चलिए अब बात करते हैं इसकी डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज की। दोस्तों अगर आपकी बॉडी में Vitamin बी टू की कमी होगी तो जो आप लोगों की टंग होगी ना, टंग, टंग में सूजन सी आ जाएगी, इंफेक्शन हो जाएगा, आपको इस डिजीज को बोलते हैं ग्लोसिटिस। साथ में ही आप लोगों के मुंह पे छाले पड़ जाएंगे, है ना, तो मुंह के छाले, मुंह में अल्सर पड़ जाएंगे, इसी को आप लोग कैलियोसिस के नाम से भी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin बी थ्री। चलिए इसका साइंटिफिक नेम बताइए, नियासिन, ठीक है। तो चलिए हम लोग बात करें Vitamin बी थ्री मिलता कैसे है। देखिए दोस्तों जो भी आप लोग फूड लेते हैं अगर उसमें प्रोटीन है तो जब प्रोटीन का डाइजेशन होता है आपको क्या मिलता है, अमीनो एसिड्स मिलते हैं, या मैं बोलूं अमीनो एसिड मिलके प्रोटीन बनाता है। तो जब हमारी बॉडी में प्रोटीन का डाइजेशन होता है ना तो उससे आपको क्या मिलता है, अमीनो एसिड मिलता है। दोस्तों एक अमीनो एसिड है जिसका नाम है ट्रिप्टोफैन। तो हमारी बॉडी में ये ट्रिप्टोफैन है ना Vitamin बी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है, यानी जो भोजन प्रोटीन का अच्छा सोर्स है वो कहीं ना कहीं Vitamin बी थ्री का भी एक अच्छा सोर्स हो गया। तो इसके सोर्स कौन से हो जाएंगे आप लोगों के, तो इसके सोर्स हो जाएंगे आप लोगों के दोस्तों साबुत अनाज हो गया, फिश हो गया, मीट हो गया, टमाटर, आलू, ये इसके अच्छे सोर्स हैं। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है। दोस्तों टोटल चार बीमारियां होती है। तीन बीमारी के लिए ट्रिक याद रखो, थ्री डी डिजीज, ठीक है। एक डी का मतलब है डायरिया, लूज मोशन, एक है आप लोगों का डर्मेटाइटिस जो कि एक त्वचा का रोग है, और एक है डिमेंशिया, भूलने, इसमें इंसान काफी भूलता ही है। तो ये तीनों जो डी वाली डिजीज है वो Vitamin बी थ्री की कमी से होती है। साथ में एक डिजीज और होती है जिसका नाम है पेलाग्रा। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं Vitamin बी फाइव। देखिए दोस्तों Vitamin बी फाइव के अगर हम लोग बात करें सोर्स की, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो फूल गोभी हो गया, मीट हो गया, ये आप लोगों के हरे मटर हो गए, आप लोगों का एग हो गया, ये इसके सोर्स है। इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है? कई लोग बोलते हैं ना यार मेरे पैरों में से लगती है जलन सी हो रही है, तो उसको बोलते हैं इस डिजीज का बर्निंग फिट सिंड्रोम। ये जो डिजीज होती है वो Vitamin बी फाइव की कमी से होती है। एक होता है दोस्तों डर्मेटाइटिस, इससे भी आप लोगों की त्वचा संबंधी रोग हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Vitamin बी सिक्स। इसके सोर्स की हम लोग बात करें तो ये जो मटर होते हैं, जो ये चना होता है, इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। आवोकाडो, हरी पत्तेदार सब्जियां, आलू इसके अच्छे सोर्स हैं। बात करते हैं इसकी डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज की। देखिए दोस्तों ये आपके माइंड के लिए बहुत अच्छा है, अगर इसकी कमी होती है तो आप लोग डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं। दूसरा दोस्तों हमारे ब्लड में आरबीसी के निर्माण के लिए Vitamin बी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, चाहे Vitamin बी सिक्स हो, बी नाइन हो, बी ट्वेल्व हो, तो अगर Vitamin बी सिक्स की कमी हो तो हमारे ब्लड में आरबीसी की संख्या कम हो जाएगी। आरबीसी की संख्या कम होना ही क्या कहलाता है, एनीमिया। तो इसका एक डिजीज क्या हो सकती है, एनीमिया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Vitamin बी सेवन। दोस्तों इसको Vitamin एच के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखिए आपके हेयर के लिए बहुत आप लोगों का अच्छा है ये, ठीक है। चलिए इसके सोर्स आप लोगों के क्या है, वही आप लोगों की फूल गोभी हो गई, इसमें आप लोगों के आलमंड्स आ गए, एग के अंदर जो योक होता है वो इसका अच्छा सोर्स हो गया। चलिए इसकी कमी से क्या लॉ होता है, तो Vitamin बी सेवन जैसे कि मैंने बताया बालों के लिए बहुत अच्छा है, तो अगर Vitamin बी सेवन की कमी होगी तो आप लोगों के बाल काफी झड़ेंगे, तो हेयर लॉस वाली आप लोगों की समस्या होगी। दूसरी आप लोगों को ऐसे लगेगा ना कि कपकपी सी लगती है, कुछ वाइब्रेशन टाइप का, ठीक है, तो इस कंडीशन को बोलते हैं पेरेस्टिसिया, ठीक है, तो ये भी आप लोगों की Vitamin बी सेवन की कमी का ही एक सिम्टम है। चलिए बात करते हैं Vitamin बी नाइन, जिसका साइंटिफिक नेम था फॉलिक एसिड। और एक चीज ध्यान रखिएगा, इसको फॉलेट के नाम से भी जानते हैं, इसका साइंटिफिक नेम फॉलिक एसिड भी है, फोलेट भी है। चलिए देखिए दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा, जब भी कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो उसको काफी ज्यादा डॉक्टर बोलते हैं ना पाउडर वगैरह पियो, तो इस पाउडर में आप देखना काफी मात्रा में Vitamin बी नाइन होते हैं, बी ट्वेल्व होते हैं। तो क्योंकि जो भी बच्चा ग्रोथ कर रहा होता है तो उसके न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट के लिए, यानी उसके ब्रेन के विकास के लिए Vitamin बी नाइन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी Vitamin को हम लोग Vitamin एम के नाम से भी जानते हैं। इसके सोर्स क्या हो जाएगा, हरी पत्तेदार सब्जियां, जो डेयरी के प्रोडक्ट है, जैसे आप लोगों का दूध हो गया, दही हो गया, मक्खन हो गया, ठीक है, आप लोगों का दूध दही छाछ हो गया, आप लोगों का एग का जो योक होता है वो, और जो समुद्री भोजन होता है। चलिए अब बात करते हैं इसकी डेफिशिएंसी हुई तो क्या क्या डिजीज हो जाएगी। ये भी आप लोगों के ब्लड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर हमारी ब्लड में आरबीसी पाई जाती है, आप लोगों को पता है, तो अगर किसी व्यक्ति को मेगाब्लास्टिक एनीमिया हो गया तो उसकी आरबीसी का शेप है ना काफी बिगड़ जाएगा। इस डिजीज को बोलते हैं मेगाब्लास्टिक एनीमिया। तो मेगाब्लास्टिक एनीमिया Vitamin बी नाइन की कमी से ही होने वाला एक रोग है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, साथ में आरबीसी की जो संख्या होगी ना वो भी कम हो जाती है। एनीमिया में फिक्स है साइज, कोई कोई एनीमिया ऐसी होती है जिसमें संख्या कम होती है, कोई कोई एनीमिया ऐसी होती है जिसमें संख्या कम होने के साथ में उनका साइज भी काफी चेंज हो जाता है। चलिए आ जाओ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Vitamin बी ट्वेल्व। दोस्तों Vitamin बी ट्वेल्व में कौन सा आपका मेटल पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है। और Vitamin बी नाइन का मैं लिखना भूल गया, इसमें आयरन पाया जाता है, ध्यान रखिए। चलिए Vitamin बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। देखिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, जैसे Vitamin के हमारी आंतों में बन सकता है, वैसे Vitamin बी ट्वेल्व भी हमारे आंतों में बन जाता है। जो रेन वाटर होता है, जो वर्षा का पानी होता है, उसमें आप लोगों को ये वाला Vitamin मिलेगा। चलिए इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है, पर्निशियस एनीमिया। ये एनीमिया का एक टाइप है। एनीमिया किसको बोलते हैं, अगर हमारे ब्लड में आरबीसी की कमी हुई तो इसको बोलते हैं एनीमिया, ठीक है। दूसरा दोस्तों इसमें जो आपकी टंग होगी ना उसमें दाने जैसे कुछ दाने दाने जैसे बन जाएंगे। इस डिजीज को हम लोग स्ट्रॉबेरी टंग के नाम से भी जानते हैं, स्ट्रॉबेरी जीभ के नाम से भी जानते हैं, या इसको स्क्लेरेट फीवर भी आप लोग बोल सकते हो। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा। चलिए दोस्तों इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। उस Vitamin के नाम बताइए जिसकी कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है। दोस्तों खून कब बहेगा, जब ब्लड की क्लॉटिंग नहीं हो पा रही, और ब्लड की क्लॉटिंग के लिए Vitamin के इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए रिकेट्स किसकी कमी से होता है? मैंने बताया था रिकेट्स एक हड्डियों का रोग है और जितने भी हड्डियों के रोग होते हैं वो Vitamin डी की कमी से होता है। चलिए ये देखिए फिर से पूछा गया, इसका भी आंसर आप लोगों का ये हो जाएगा Vitamin डी। चलिए बेरी बेरी किसकी वजह से होता है? Beri beri vitamin B one की कमी से होता है ना, तो हम लोग ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट कर लेंगे। कौन से Vitamin में यीस्ट प्रचुर मात्रा पाया जाता है? अभी आपको बताया मैंने, तो आप ध्यान से सुन रहे हो नहीं सुन रहे, ये सारे आप लोग होमवर्क में बताइए, वरना video homework number one, homework number two, ठीक है, ये आप लोगों का होमवर्क नंबर थ्री, ठीक है, तो ये तीन आप लोगों के हैं, ठीक है। तो थैंक यू सो मच. ये शॉर्ट वीडियो कैसे लगा हुआ, आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। डेली आप लोग के यूट्यूब पे सुबह दस बजे क्लास होती है और आपकी पीडीएफ इसके Telegram चैनल पे मिल जाएगी। दोस्तों General Science का फाउंडेशन बैच आप लोग जुड़ सकते हो, अगर मुझसे डिटेल में पढ़ना चाहते हो, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ आप लोगों को फिर वन स्टॉप सॉल्यूशन है, कहीं पर कुछ भी भटकने की जरूरत नहीं है। धन्यवाद।